जो तुम डरते हो ना, अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े ना तो भी प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम तुम्हारे दिमाग में है जो तुम डरते हो। डर खत्म करो, नंबर फोर क्या होगी, तुम्हारे विकास भैया की फुल गारंटी है।
हेलो बच्चों नमस्कार, हम क्या हाल चाल। हम इस वीडियो में class 10th English 2024 board exam के लिए लेकर आ चुका हूं 2023 का मॉडल पेपर। ये बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए कंपलसरी है।
अगर 2024 बोर्ड एग्जाम देने वाले तो वीडियो को पूरा जरूर देखना।
सबसे पहले यहाँ पर देखो क्वेश्चन पेपर, ठीक है। तो यहाँ पर ये रहा पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर, आप देख सकते हो यहाँ पर। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखो कि भैया क्या दिया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोग देख सकते हो दिया गया है भाई कि भाई यहाँ पर क्लास 10 2023 बोर्ड एग्जाम का क्वेश्चन पेपर है 817 डी के कोड का। देखो झूठ नहीं बोल रहा हूँ, बहुत सारे लोग 2024 भी लिख देते हैं, लेकिन भाई यहाँ पर झूठ नहीं बोला। 3 घंटे 15 मिनट का टाइम है यहाँ पर आपको, अ, 70 का पूर्णांक होता है, 30 नंबर स्कूल से मिलते हैं, बड़ा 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 चीज़ें कोई आप सब पता होगा। 20 नंबर के एमसीक्यू जाते हैं, अब की बार आपको पता ही होगा, ठीक है, पिछले साल से आ रहे हैं। बस सीधे हम क्वेश्चन की ओर आते हैं। भाई आपका डर खत्म होना चाहिए, नंबर भर भर के मिलने चाहिए और कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोग देख लो, read the following passage carefully and answer the question that follow choosing the correct option. आपको 3 नंबर के ये बहुविकल्पी प्रश्न नहीं एमसीक्यूज हैं। आप इस पैसेज को पूरा पढ़ोगे, सबसे पहले आप क्वेश्चन पढ़ लिया करो, ठीक है। तो ये तीनों क्वेश्चन पढ़ो। According to old people the, uh, best part of life is, uh, to whom does a child, uh, trouble seem big, मतलब जो एक बच्चा होता है उसकी कौन सी प्रॉब्लम ऐसी है जो कि बड़ी लगती है, इसमें जो विकल्प है उसके अनुसार बताना है। तीसरा, which, uh, word in the passage is the opposite of endless, endless का अपोजिट आपको बताना है। तो बिल्कुल सिंपल देखो रहेगा। सबसे पहले यहाँ पर आप लोग देख लो, old people say that, uh, childhood, childhood is the best part of life, they look back at their childhood, है ना, and remember all its, uh, happy days, the jolly games, the fun they had to at school, the sweet and cakes they use to eat, मतलब जो भी खाते थे, जो भी यूज करते थे, है ना, joke, uh, they use to play and endless discussions they had among friend about almost every topic. अब यहाँ पर देखो मैं एक चीज़ बता दूं, अगर तुमको इंग्लिश पढ़ के समझ में आ रही है ना तभी ये सारी चीज़ें कर पाओगे, अगर बिल्कुल नहीं समझ रहे हो तब तो फिर प्रॉब्लम है ना, थोड़ा पढ़ो, मीनिंग याद करो फिर, है ना। अब उसके बाद है भाई, perhaps these old folks are right and all in a moment the father was a little boy and his son was a grown up man like his father. मतलब जो भी एक पिता होता है यहाँ पर बोला गया है, उसका पुत्र भी ग्रो होता है, उसके बाद वो एक फादर की तरह बड़ा हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। देखो समझ में आना चाहिए। And the father in the shape of a little boy had to go to school and I can tell you he did not like it at all. देखो सब पहले पापा जब थे आपके स्कूल में, ये बता रहा है कि भाई जब आपके पिताजी स्कूल में पढ़ते थे और ये सब, अ, बंक मारते थे, है ना, घूमते थे, हर चीज़ यूज करते थे, फन करते थे तो उनको मज़ा आता था, लेकिन अब जब एक बच्चा उनका करता तो उनको प्रॉब्लम होती है, जानते हो क्यों? वो सोचते हैं कि बच्चा पढ़े पढ़े पढ़े, है ना, क्योंकि उनको भी लगता है भाई ओब्वियसली सी बात है कि बच्चा सक्सेस हो जाए। मैं मान लो वो कुछ काम कर रहे हैं या मान लो थोड़ा नीचे लेवल में सोचते हैं मेरा बेटा ऊपर जाना चाहिए, उनकी भी मतलब जिम्मेदारी बनती है, तो ये तो होता है, ठीक है। तो ये वो लोग ऐसा करते हैं। तो यहाँ पर देखो दूसरे का आंसर बिल्कुल सिंपल हो जाएगा कि भाई to whom does a child trouble seem big, मतलब उसके जो पिता हैं वही लगते हैं। जब जब आप बच्चे होते हो तो आप देखोगे कि भाई जो फादर होते हैं वही लगता है कि भाई बहुत बड़ी प्रॉब्लम जगह जब घर आ जाते हैं बिल्कुल शांत हो जाते हैं। मम्मी से उतना नहीं, मम्मी के तो बच्चे लाडले दुलारे प्यारे है ना, सब होते हैं, लुलारे सब है ना। उसके बाद आपका होता है तीसरा, which word in the passage is the opposite of endless. जो इंडलेस मतलब जिसका कभी अंत ना हो, मतलब अनंत। अब अनंत का बिल्कुल सिंपल है, जिसका अंत हो सके मतलब फाइनाइट हो, तो यहाँ पर आपका फाइनाइट होगा, ये यहाँ पे विकल्प है, देख लो ये, ठीक है। उसके बाद आपका आगे देखो चौथा से आठवां क्वेश्चन, ये भी बिल्कुल सिंपल ही है, देख रहे हो बिल्कुल सिंपल है। देखो choose the correct option of answer the following question, बिल्कुल सिंपल है। देखो कैसे, children to attend the programme, यहाँ पर विकल्प दिया है ए में had gone, will go, went और यहाँ पर all, A B and C तीनों हो सकते हैं। तो यहाँ पर देखो भर के पहले हैड गॉन बिल्कुल हो सकता है, had gone to attend the programme बिल्कुल हो सकता है क्योंकि ये पास्ट परफेक्ट में भी हो सकता है। Will go ये पास्ट सॉरी फ्यूचर में भी हो सकता है। वेंट, वेंट मतलब ये भी पास्ट में हो सकता है, मतलब तीनों सही हैं, ए बी और सी तीनों विकल्प सही हैं, है ना। ये थोड़ा बहुत अगर ग्रामर आती होगी आपको तो आपको पता होगा। ये चीज़ें हैं यार, ठीक है। लाइट यार आज गड़बड़ है, थोड़ा प्रॉब्लम ना लेना, ठीक है। उसके बाद आगे आपका आता है छठवें नंबर का question, rearrange the following words clusters to make a meaningful sentence and choose the right arrangement. देखो आप एक, एक सेंटेंस क्या होता है जो मीनिंगफुल सेंस दे, तो यहाँ पर सेंटेंस आपको बनाना है, इधर उधर दिए गए हैं ये सारे के सारे वर्ड आप देख लो। तो यहाँ पर क्या होगा, he is Sunday goes on to church, या फिर he goes to church on Sunday, या फिर on each Sunday church he goes to, या फिर church goes he to on Sunday. इसमें पहले सब्जेक्ट ढूंढो, सब्जेक्ट इसमें कौन सा हो जाएगा भैया, ही। तो ही सब्जेक्ट है, ही के साथ क्या आएगा भाई, वर्ब, वर्ब मतलब गोएज, ठीक है, गोएज आएगा। तो यहाँ पर आपका हो जाए विकल्प number B, he goes to church on each Sunday, मतलब वह क्या करता था भाई, हर संडे को, हर रविवार को चर्च जाता था, ठीक है, जाता है, ये यहाँ पर है, था नहीं होगा, ठीक है, प्रेजेंट में है, गोएज लगा हुआ है, और ही के साथ गोएज ही लगेगा, यस या यस का फॉर्म लगता ही है। उसके बाद आपका आता है सतवें नंबर का, which of the following word in misspelled. Misspelled कौन सा है, सबसे पहले मिलिट्री, ये यही तो है क्या, मान लो ये यही है, हाँ यही है, लेकिन देखो अगर तुमको नहीं आ रहा है, ठीक है, तो तीसरा देखो यहाँ पर बी नंबर है टेम्परेरी, ऑर्डिनरी और सेंचुरी। देखो ये तीनों सही हैं, अगर आपको ये तीनों की मीनिंग आती होगी इनमें से कोई भी तो आपको पता चल जाएगा आराम से।
जो पहले आते हैं उनको कट कर दिया करो, है ना, तो आपके क्वेश्चन करने के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा अच्छे बन जाते हैं, बढ़ जाते हैं ना, राइट क्वेश्चन चूज करने के। उसके बाद आठवां है आपका the teacher appointed the mistake and Sheila corrected it. भाई पॉइंट आउट करना है ना, पॉइंट आउट आप पढ़ते आए हो, पॉइंट आउट कर दो, पॉइंटेड आउट तो आउट लगेगा इसमें, डी नंबर आपका सही है। नौवें से दसवां क्वेश्चन भाई फिर से आपको पढ़ना है। सबसे पहले यहाँ पर पढ़ो, read the passage given below and choose the correct option to answer the questions that follow. देखो यहाँ पर भाई दिया गया है पूरा का पूरा, तो आपको इसमें से दो के बताने हैं। सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ो, Mister Mandela was not free but his brother and sister were, क्या थे सब। अब दूसरा पढ़ो, Mister Mandela join the African National Congress बहन, ठीक है, कब ज्वाइन किए ये यहाँ पर पूछा है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखो, but then I slowly saw that not only I I was not free but my brother and sister were not free. मतलब उनके जो ब्रदर थे सिस्टर थे वो भी फ्री नहीं थे। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा आल्सो नॉट फ्री, है ना, क्योंकि यहाँ पर दिया गया है brother and sister were not free, also not free, ठीक है। तो ये हो जाएगा क्योंकि फ्री तो थे नहीं वहाँ पर। एक्चुअली में आप जब चैप्टर पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि भाई जो ब्लैक पीपल हैं, जो गोरे लोग थे, उनके ऊपर अत्याचार करते थे, मतलब उन पर काफ़ी पाबंदियाँ होती थी, कहीं पर नहीं जाते। जैसे अभी अपने यहाँ के समाज में आप देखोगे जो निचली कास्ट के लोग हैं, आप कह लो यार मैं तो नहीं मानता, मतलब बोलने में मुझको शर्म आया करती है। जैसे लोग बोलते हैं पासी है, चमार है, ऐसे मतलब ऐसे बोला करते हैं, ये कुम्हार है, ये डोमार है, ऐसे, समझ रहे हो। तो इस तरीके से होता है, समझ रहे हो कि भाई किस लेवल तक है, मतलब गिरा हुआ लोगों की मानसिकता है। तो अब क्या है, बदल रही है धीरे धीरे, अच्छी बात है, बदलनी चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, मतलब उसको ना छुओ नहीं तो तुमको छूत लग जाएगी, ऐसी सारी चीज़ें होती हैं। तो क्या यार पता नहीं, चलो कोई बात नहीं। उसके बाद आगे देखो, Mister Mandela join the African National Congress बहन कब ज्वाइन किए, तो मंडेला यहाँ पर देखो, पढ़ोगे भी नहीं ना, अगर आप चैप्टर पढ़े हो तो आंसर दे दोगे, मैं ये जानता हूँ, मुझको पता है ना। देखो देखो सबसे पहले he found he was free, free तो थे नहीं तो ये गलत ही हो जाएगा। He found himself in jail, हाँ मैं ये तुमको सलाह दे रहा हूँ कि पैसेज को ध्यान से पढ़ना, मैं जल्दी जल्दी करवा रहा हूँ। He found that he was unsuccessful, unsuccessful होते तो वो नेशनल कांग्रेस ज्वाइन ही क्यों कर पाते, अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस, है ना। उसके बाद है आपका D number, he found that his freedom and the freedom of everyone who looked like him was curtailed, बिल्कुल सही। ही फाउंड, उसने पाया कि भाई इनकी उनकी जो फ्रीडम है और उनके जैसे जितने भी लोग थे, जो काले लोग थे, उनकी फ्रीडम के लिए वो क्या कि कांग्रेस को ज्वाइन किए थे, ठीक है। उसके बाद है आपका देखो यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर ग्यारह से तेरह, क्या कहता है, choose the correct option to answer the following question. बिल्कुल simple, on the podium was first sworn in a second deputy president, ये भी मंडेला वाले चैप्टर से ही है। तो यहाँ पर आप देखो यहाँ पर सही विकल्प होगा मिस्टर डी क्लर्क, क्योंकि फर्स्ट सेकंड डिप्टी प्रेसिडेंट वही थे। अगर फर्स्ट बोलता तो वो ता, ताबो एम्बेकी यही थे, ठीक है।
उसके बाद है आगे, तो ये आपका विकल्प सही है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद आपका यहाँ पर देखो सबसे पहले ये तो मिटा दे थोड़ा, हाँ अब देखो कि भाई the poem was about a mother duck and, किसके लिए थी जो पोएम थी, तो भाई about the mother duck and father swan के लिए थी। देखो जब आप इसको चैप्टर पढ़ोगे तभी कर पाओगे, मैं बिल्कुल सरासर झूठ नहीं बोल रहा हूँ भाई कि नहीं ऐसे ऐसे है ना, ये भाई चैप्टर पढ़ने पड़ेंगे तुमको। अगर तुमको एग्जाम में अच्छे लाना चैप्टर का अनुवाद कर, अगर अनुवाद नहीं पढ़े हो तो बताओ जल्दी से, मैं बताऊंगा ना यार, क्यों टेंशन लेते हो, कमेंट किया करो, करते ही नहीं हो, लाइक शेयर सब्सक्राइब करते ही नहीं, ठोको जल्दी जल्दी यार, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे आपका आता है चौदह से पंद्रह number question, read the given extract and choose, इसमें चूज करना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो सबसे पहले कोई क्वेश्चन पढ़ो, some people say that the world will end in, और दूसरा what do you mean by hold here. देखो अपना अपना तरीका करने का, आप ऐसे भी पहले पढ़ सकते हो। Some say the world will end in fire, some say in ice, from what I have tasted of desire I hold with those who favour fire. Hold मतलब भाई सहमति कर रहे हैं किसके लिए, ज-, जो फायर से बोल रहे हैं कि फायर से जो वर्ड है वो समाप्त हो जाएगा, जल जाएगा, राख हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, जो बोलना है बोल लो, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा फायर, ठीक है। उसके बाद what do you mean by hold, hold का मतलब भाई सपोर्ट दिखाना, सहमति है ना, एग्री, तो सपोर्ट एग्री इसमें है ही नहीं। चलो आगे यहाँ पर देखो, अ, क्वेश्चन नंबर सोलह से बीस, देखो ये सारे के सारे सरल क्वेश्चन अभी आए हैं, बिल्कुल कठिन नहीं है, अगर तुमको थोड़ा बहुत भी अंग्रेजी आती रही होगी तो बिल्कुल कर लिए होंगे। उसके बाद मतलब आपके बहुविकल्पी क्वे-, क्वेश्चन जो है एमसीक्यूज है वो तो आप आराम से कर लोगे, बीस नंबर कर लिए, तीन चार नंबर और कहीं ला लोगे, पास तो हो ही जाओगे। और अगर नाइन्टी फाइव लाना तो मेहनत करो जम के यार, ठीक है। उसके बाद आगे तो यहाँ पर देखो सबसे पहले when the train had gone the thief found himself, कहाँ पाया, देखो ये चैप्टर का ही है तो मुझे याद है, ठीक है। तो वो हो जाएगा आपका, उसने अपने आप को डेजर्ट में पाया था, मतलब रेगिस्तान में पाया था। उसके बाद ये विकल्प आपका डी सही है। सत्रह नंबर का क्वेश्चन है, when the thief awoke the next morning he found, जब वो जागा और नेक्स्ट मॉर्निंग वो अपने आप को कहाँ पाया, तो भाई नेक्स्ट मॉर्निंग जो है वो अपने आप को पाया था, वो, अ, पाया था कि भाई Anil had made the tea, Anil उसके लिए चाय बना चुका था, ठीक है। उसके बाद है आगे, अ, Griffin swallowed, uh, certain rare drugs and his body became transparent, मतलब पारदर्शक बन गई, तो ये वाली सही है। उन्हीं से मिस्टर जॉफिफ, अ, जॉफर्स है ना, the constable had to arrest a man without, जिसके पास कोई भी सर नहीं था, ये कहानियां हैं आप जानते ही हो। उसके बाद बीसवां नंबर है, at Harvard Medical School Richard Ebright began doing experiments because he wanted to save his life to prove the reaction to save, uh, save others life. यही होगा आपका, हो सकता है, देख लेना, मुझे कंफर्म नहीं है, ठीक, तो आप बताना इसका, कमेंट करना मुझे, ठीक है, जल्दी से कमेंट करना। उसके बाद आगे बढ़ते हैं बच्चों, चलो आगे बढ़े क्या, हाँ आगे आपका आता है read the following passage carefully and answer the question that follow, ठीक है, तो आपको, अ, आंसर देना है।
तो यहाँ पर देखो ये भी आपके दो दो चार छः सात, सात नंबर बिल्कुल फ्री मिल रहे हैं। क्यों? क्योंकि इसी में से आपको आंसर लिखना है और बिल्कुल लॉलीपॉप भी बना देते हैं, ठीक है। कैसे? देखो सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ो, how many daughters did the king of Greece है। एक ग्रीस का राजा था, उसके पास कितनी पुत्रियां थी बोल रहे हैं। Who was the fairest of all, जो भी पुत्रियां थी उन, उन, उनमें सबसे अच्छी कौन लगती थी। उसके बाद what did, uh, सीचे, क्या नाम बोलोगे, सीचे पता नहीं, ठीक है, pray to the goddess of Greece, which word in the passage means unattractive, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि भाई देखो, uh, how many daughters did the king of Greece, तो यहाँ पर देखो लिखा गया long long ago there was a king in Greece, Greece में एक राजा रहता था, he had three lovely daughters, तो तीन पुत्रियां थी। तो यहाँ पर आपको हो जाएगा the king of Greece have three lovely daughters, ठीक है, बिल्कुल सिंपल, आपका दो नंबर बिल्कुल मैंने फिक्स करवाया। उसके बाद देखो आप दूसरा भी आ जाए कर लोगे, मैं ये नहीं बोलूँगी यही आ जाएगा, लेकिन इस तरीके का आएगा आप आराम से कर लोगे यार, बिल्कुल सरल आएगा, ठीक है। उसके बाद है who was the fairest of all, उनमें सबसे अच्छी कौन थी? तो भाई यहाँ पर देखो the first daughter was very beautiful, the second daughter was more beautiful. First beautiful थी, बहुत अच्छी थी, लेकिन उससे भी अच्छी सेकंड वाली थी, और सेकंड वाली से अच्छी than the first, but the third was the fairest of all. उन दोनों से अच्छी कौन सी? तीसरी सबसे अच्छी थी, फेयरेस्ट थी। तो यहाँ पर आप लिख दो the third daughter was the fairest of all, बिल्कुल सिंपल, ठीक है। उसके बाद है आपका, उसके बाद है आपका what did Psyche pray to the goddess of Greece. इन दोनों का आंसर आप मुझे कमेंट करना, देखता हूँ कर पाओगे कि नहीं यार, इसी में पढ़ोगे तो आ जाएगा, है ना, तो कमेंट मुझे कर देना। उसके बाद है आपका यहाँ पर राइटिंग, देखो यहाँ पर आ जाता है। मैं आपको बता दूँ कि भाई राइटिंग में आपसे सबसे पहले एक आपका पूछेगा कि भाई आप एक क्या लिखो कि लेटर, या तो आप लेटर लिख सकते हो, चार नंबर का आएगा, या आप एप्लीकेशन लिख सकते हो। तो मुझे लगता है एप्लीकेशन ज़्यादा सरल होता है, आप दोनों में से आप कुछ भी लिख सकते हो। देखो ये तो याद करने पड़ेंगे, ये तो आपको आने पड़ेंगे, ठीक है, आने चाहिए, मतलब इनको कोई बता नहीं सकता इसमें। तो देखो चार नंबर के लिए आप भी पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, ठीक है। मैं, मैं क्या बता रहा हूँ कि जो नंबर में डरते हो उनमें नहीं डरना। जैसे बीस नंबर के बहुविकल्पी प्रश्न कितने सरल थे, आपने देखा ना, इसी तरीके के आते हैं। तो आगे है आपका, मैं ये सारी चीज़ें आपको बताऊंगा, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, ठीक है, कि टेंशन लेने लग जाओ नहीं भैया। और हाँ यार, कुछ लोगों को मेरे पसीने से प्रॉब्लम आती है कि भाई विकास भैया आपके पसीना बहुत आ रहा है, देखो ये टपक रहा है ना, तो मैं क्या करूं यार, गर्मी लगती है, छत है, छत से नीचे भाई पूरा कमरा बंद करना पड़ता है ताकि दूसरे की आवाज़ ना आए वीडियो बनाने के लिए, तो प्रॉब्लम होती है, पसीना बहुत आता है। लेकिन आपको प्रॉब्लम क्यों हो रही है यार? हाँ मैं जानता हूँ प्रॉब्लम इसीलिए हो रही है क्योंकि भाई हमारा दिल से दिल, दिल के दिल तारें जुड़ी हुई हैं, है ना, इसीलिए, ठीक है, मैं जानता हूँ। चलो कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है यार, कम से कम इतना सपोर्ट करते हो कि मेरा पसीना को अपना समझते हो कि भाई विकास भैया मेहनत कर रहे हैं, मतलब हमारे लिए तो हमारी ही मेहनत है, आप समझो, ठीक है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब तो ठोको यार। तो यहाँ पर है आपका ती-, तेईसवां नंबर, तो एप्लीकेशन आप याद कर लेना या लेटर याद कर लेना, चार नंबर का। उसके बाद है आपका राइट ए रिपोर्ट, आपको रिपोर्ट लिखना है, ठीक है, किसके ऊपर, a busy market, busy market के ऊपर लिखना है अस्सी सौ वर्ड में। अस्सी सौ वर्ड लिखना बहुत ही सिंपल है। देखो इसमें तो देखो आपको अंग्रेजी आनी चाहिए थोड़ा बहुत, है ना, सेंटेंस बनाना, अनुवाद करना, ये तो आना चाहिए। उसके बाद आपका राइट एन आर्टिकल, या आप लिख सकते हो एक आर्टिकल ए पार्टी, है ना, बर्थडे पार्टी के ऊपर अस्सी सौ वर्ड अपने दोस्त के पार्टी के ऊपर लिख डालो चाँप के। यहाँ पर देखो सबसे पहले यहाँ पर दे भी दिया गया है whose birthday party it was, time and place, description, celebration, your impression, इसके ऊपर आपको लिखना है, ठीक है। तीन दोनों के ऊपर आप या तो एक आर्टिकल लिख सकते हो या तो एक रिपोर्ट लिख सकते हो, कुछ भी आप लिख सकते हो। उसके बाद है आपका आगे ग्रामर पोर्शन। देखो change the following sentence by changing into indirect speech. देखो डायरेक्ट इनडायरेक्ट अब आना चाहिए, ये तो हवा हवाई नहीं ना कि भाई यही आ जाएगा। बहुत सारे लोग इंपॉर्टेंट बताते हैं कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट ये इंपॉर्टेंट है यही आएगा। भाई पागल बना रहे हैं तुमको, क्यों? क्योंकि भाई डायरेक्ट इनडायरेक्ट का क्या इंपॉर्टेंट है भाई, ये आपको विधि आनी चाहिए, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है, आ जाएगा, कुछ भी आए लिख लोगे कर लोगे, नियम मालूम होना चाहिए ना, दो चार नियम है पढ़ लो बस, चाहे फिर सौ सेंटेंस दे दे कर लोगे, उसमें इंपॉर्टेंट की क्या बात है। बहुत सारे लोग बोलते हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, नहीं भाई ईमानदारी जो बता रहा है उसको देखो। बहुत सारे लोग यहाँ पर भाई आपका काटने आए हैं और आपको पता भी नहीं चल रहा है, ठीक है, और आपके सामने बहुत अच्छे बन रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, हमको क्या करना। The teacher said to me your duty is to take care of your parents. Teacher ने मुझसे कहा जो मेरी ड्यूटी है, मेरा कर्तव्य क्या है, अपने पेरेंट्स मतलब माता पिता की क्या करना, देखभाल करना, सेवा करना, जो भी कर लो, ठीक है। अब यहाँ पर देखो क्या है, the teacher said to me, said to को बदल दो टोल्ड में, तो द टीचर टोल्ड मी हो गया। अब दैट लगा के कर दो, दैट माई ड्यूटी. देखो माई क्यों लगेगा, क्योंकि यहाँ पर मी है, मी के अनुसार यहाँ पर योर का मतलब माई हो जाएगा। माई ड्यूटी इज को वाज में बदल दो, ठीक है, was to take care of your, your की जगह फिर से माई कर दो, my parents, बस बिल्कुल सिंपल है, क्योंकि डायरेक्ट से इनडायरेक्ट है ना, तो ये आपका हो जाता है। तो डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, टेंस को बदलना पड़ता है, प्रेजेंट होता है तो पास्ट हो जाता है, इस तरीके से, ठीक है। आपको नियम मालूम हो गया यार, यहाँ पर समझाने थोड़ी ना आया हूँ। बी है change the following into passive voice, passive voice active voice भी आपको आनी ही चाहिए, इसका कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। तो यहाँ पर देखो बिल्कुल सिंपल है, the king shot the lion, ये देखो पास्ट टेंस, देखो इसमें टेंस नहीं बदलता पैसिव वॉइस में, ठीक है। तो यहाँ पर पास्ट टेंस में दिया गया है, तो यहाँ पर लिख दो द लायन, ठीक है, the lion was shot by the king, बिल्कुल सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो द लायन वाज, अब वाज क्यों लगा, क्योंकि यहाँ पर शॉट है, सूट का सेकेंड फॉर्म होती है शॉट, मतलब ये पास्ट में ही दिया गया है, तो वाज यहाँ पर लग जाएगा और थर्ड फॉर्म लगेगी, और सूट की थर्ड फॉर्म क्या होती है, शॉर्ट ही होती है, सूट शॉर्ट शॉर्ट। तो द लायन वाज शॉट है ना, बाई लगा के द किंग कर दो, हो गया द किंग, ठीक है। आई होप अब आप समझ गए होंगे। उसके बाद आपका आता है तो दो नंबर ये भी फिक्स, ठीक है। तीसरा है पंक्चुएट द फॉलोइंग. तो यहाँ पर देखो सबसे पहले आपका क्या है यहाँ पर भाई, जी किसी का नाम, व्यक्ति की वस्तु का नाम है तो उसका बड़ा कर दो, आर यहाँ पर बड़ा कर दो, यहाँ पर है यस, यस बड़ा कर दो। उसके बाद है यहाँ पर देखो सेट टू श्याम, उसके बाद यहाँ पर कामा करो, दो ठो इन्वर्टेड कामा के अंदर इसको बंद करो, आर में ए बड़ा कर दो, are we still away from the city, ठीक है, सिटी यहाँ पर देखो ये क्वेश्चन मार्क लगा के इन्वर्टेड कामा बंद करो, बिल्कुल सिंपल, ठीक है। I hope अब आप समझ गए होंगे। उसके बाद आपका आता है देखो ट्रांसलेशन, भाई ट्रांसलेशन चार नंबर का आएगा, थोड़ा सा आ रहा है, बिल्कुल थोड़ा सा ट्रांसलेशन आएगा ना तभी कर पाओगे। देखो भाई मीनिंग तो याद करनी पड़ेगी इंग्लिश में, कोई तरीका नहीं है। तो मैं अपने माता पिता के साथ रविवार को लखनऊ जाना चाहता था, गाड़ी प्लेटफॉर्म नंबर एक पर खड़ी थी, गाड़ी में भीड़ नहीं थी इसलिए हम लोग आसानी से बैठ गए, गाड़ी सही समय से चल दी। अब इसका भाई ये ट्रांसलेशन क्या होगा, अगर आपको मीनिंग आती है ना तो ट्रांसलेशन आपको आराम से हो जाएगा। देखो मैं अपने माता पिता के साथ रविवार को लखनऊ जाना चाहता था, चाहता मतलब वांटेड, तो I wanted to go Lucknow with my parents, ये हो जाएगा, ठीक है। तो I wanted to go Lucknow with my parents, और यहाँ पर फिर रविवार को मतलब ऑन संडे, तो ये इसका हो गया। गाड़ी प्लेटफॉर्म नंबर एक पर खड़ी थी, तो जो गाड़ी थी मैं यहाँ पर रख के लिख रहा हूँ, ठीक है, तो लिख दूँ, अरे यार ये देखो क्या हो गया, देख रहे हो कट गया यार, चलो हाँ आ गया। तो यहाँ पर देखो तो जो गाड़ी थी वो कहाँ खड़ी थी, प्लेटफॉर्म नंबर एक पर खड़ी थी, तो द ट्रेन वाज क्या हो जाएगा, स्टैंडिंग एट प्लेटफॉर्म नंबर एक, तो यहाँ पर लिख दो the train was standing at, at ही लगता है ना इसमें, at the platform number one, ठीक है। उसके बाद देखो आगे क्या दिया गया है, आगे दिया गया है यहाँ पर कि भाई गाड़ी में भीड़ नहीं थी। अब यहाँ पर देखो सब्जेक्ट नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर देयर का प्रयोग होगा, ठीक है, तो यहाँ पर हो, हो जाएगा, और सब पास्ट में ही बातें हो रही हैं तो यहाँ पर हो जाएगा देयर वाज, है ना, there was no crowd in the train, no crowd कहाँ पर भैया, ट्रेन, ऑन इट भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, इन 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 इट भी कर सकते हो, इट का मतलब भाई ट्रेन के ऊपर रिफर कर दोगे तो ट्रेन भी लिख दो चाहे ये लिख दो, ठीक है। तो was no crowd in it या इन द ट्रेन, ठीक है, कुछ भी कर दो देखो। उसके बाद है इसलिए हम लोग आसानी से बैठ गए, सो वी, है ना, वी मतलब हम लोग, we easily क्या हो जाएगा, बोर्डेड कर दो या हम सूट सेट कर दो, तो so we sat easily, sat easily, है ना, इजीली बैठ गए। आ, उसके बाद गाड़ी सही समय से चल दी। अब गाड़ी जो होती है ना, लेफ्ट द प्लेटफॉर्म आप बोल सकते हो, या उसको सही अच्छी चीज़ बोलने के लिए कर सकते हो कि भाई डिपार्टेड, तो ठीक है। तो द द ट्रेन क्या हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा द ट्रेन डिपार्टेड, है ना, ऑन टाइम, क्योंकि सही समय बोल रहा है, तो the train departed on time यही हो जाएगा। तो ये लिख सकते हो। आई होप ये चार नंबर आपको क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आपका आता है देखो यहाँ पर पच्चीस नंबर का, ठीक है। तो यहाँ पर है क्वेश्चन पच्चीस नंबर का, तो यहाँ पर लिटरेचर आता है। तो लिटरेचर में आपको बिल्कुल सिंपल है भाई, देखो यहाँ पर आपको आंसर देने पड़ेंगे। ये क्वेश्चन आप पढ़ सकते हो, सारे के सारे पढ़ लो, ठीक है। और ये क्वेश्चन देखो छः नंबर का ये है, और दो में से किसी एक का यहाँ पर आंसर देना है, इसमें दो का एक का, और इसमें देखो चार नंबर का, इसमें भी दो में से एक का करना है, साठ वर्ड्स में आपको आंसर देना है, और इसमें आपको थर्टी वर्ड्स में। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये सत्ताईस नंबर क्वेश्चन में तीन नंबर अभी मुझसे ले लो, क्यों? क्योंकि चार चार नंबर की भाई दो पोएम याद कर लो, एक ना एक आ ही जाएगी, क्योंकि यहाँ पर दिया गया है what does the girl, या मतलब ये क्वेश्चन ही पूछा है, या फिर देखो यहाँ पर दिया गया है write the four line of any poem, है ना। तो आपको जो भी सिलेबस में जो भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आया है वही वाला, तो यहाँ पर आपको फोर लाइन की पोएम याद कर लेनी है, तीन नंबर बिल्कुल फिक्स अभी से कर लेना है। उसके बाद आपका अट्ठाईस नंबर का है, देखो यहाँ पर आपको सेंट्रल आइडिया आपकी बार अलग दे दिया है। पहले क्या देता था ना, पहले दो हज़ार सत्रह अठारह उन्नीस बीस में सेंट्रल आइडिया और पोएम दो में से एक कर देता था, लेकिन अब सेंट्रल आइडिया अलग किया है तो भाई तीनों सेंट्रल आइडिया याद करो। सेंट्रल आइडिया याद नहीं करना है, बल्कि अपने बना बना कर लिखने की कोशिश करना है। आपकी थिंकिंग पावर बढ़ाने की कोशिश की गई है मुझे लगता है, अब जो नया सिलेबस आया है आपका, है ना, ताकि आप सोच सको। नहीं पहले आप रट कर चले जाते थे और आराम से नब्बे पंचानवे अंठानवे लोग ले आते थे, अब अब ऐसा नहीं है, आपको सोच अपनी बड़ी करनी पड़ेगी मेरे दोस्त, ठीक है। उसके बाद आपका आता है उन, उनतीस नंबर, इसमें भी देख लो सप्लीमेंट्री रीडर का तीन नंबर का आएगा, दो में से एक का आंसर, इसमें दो में से एक का चार नंबर का। तो आप देख सकते हो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन पेपर आ रहा है। हाँ इतना भी सिंपल नहीं है आप जितना समझ रहे हो, ठीक है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, ठीक है। तो इतने सारे आपके क्वेश्चन आए, आप लोग देखा भाई पसीने पसीने हो गए। अब आप लोगों को भी पसीने पसीने करना है, चैनल पर जाकर सब्सक्राइब कर ठोको, लाइक ठोको, शेयर ठोको, जो भी करना है करो, और जिस टॉपिक पर वीडियो चाहिए कमेंट करो। और हाँ, मेरे पसीने से तो तुमको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, मुझे हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है, आप प्रॉब्लम मत लो। कमेंट बहुत सारे लोग करने लगते हैं, विकास भैया पसीने आ रहे हैं, वो क्या यार, कोई दिक्कत नहीं ना यार, आपकी पढ़ाई हो रही है ना, बहुत है, ठीक है। चलो मैं मिलता हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। अब हाँ मैं वापस आ गया हूँ आप लोगों के लिए, सही में मैं अपना बहुत सारा काम मैं कर रहा था, लेकिन भाई लोगों ने बोला आना पड़ा सच में, ठीक है। नहीं बहुत दिन देखो वीडियो नहीं आ रही थी, चलो कोई बात नहीं, अब आएगी रेगुलरली वीडियो आएंगी, बस सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। मैं मिलता हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कारम, जय हिंद, जय भारत।